उमेश पाल मर्डर केस में मुख्य आरोपी atiq ahmed को गुजरात की साबरमती जेल से उत्तर प्रदेश की प्रयागराज जेल में शिफ्ट किया जाएगा। इसके लिए यूपी पुलिस की एक टीम गुजरात पहुंची और उसका मेडिकल किया गया। पहले atiq ahmed ने सड़क के रास्ते जाने से मना कर दिया, लेकिन बाद में उसको वज्र वाहन में बैठा दिया गया और कड़ी सुरक्षा में उसको प्रयागराज लाया जा रहा है। वहीं अतीक की लीगल टीम ने सुप्रीम कोर्ट का हवाला देकर कहा कि शीर्ष कोर्ट के आदेश पर ट्रांसफर हुआ था। ऐसे में साबरमती जेल के आईजी और यूपी पुलिस के अधिकारी के बीच आपस में मशवरा हुआ कि किस तरीके से अतीक को जेल से निकाला जाएगा। इसी मामले में आरोपी अतीक के भाई अशरफ को बरेली की जेल से प्रयागराज लाया जाएगा। आपको बता दें कि उमेश पाल हत्याकांड के मामले में atiq ahmed से पूछताछ होनी है। वो साबरमती जेल में साल दो हज़ार उन्नीस से बंद है। माफिया डॉन atiq ahmed को वापस लाने के लिए यूपी पुलिस ने कागजी प्रक्रियाओं को पूरा कराया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक यूपी पुलिस की पैंतालीस सदस्यीय टीम अतीक को प्रयागराज लाने के लिए आवश्यक अदालती दस्तावेजों के साथ अहमदाबाद पहुंची थी। साल दो हज़ार छह के उमेश पाल अपहरण केस में atiq ahmed के खिलाफ एमपी एमएलए कोर्ट का फैसला आना है। इसी मामले को लेकर के यूपी पुलिस और एसटीएफ की टीम साबरमती जेल पहुंची है। अट्ठाईस मार्च को प्रयागराज के एमपी एमएलए कोर्ट में फैसला सुनाए जाने के दौरान atiq ahmed को पेश किया जाना है। गुजरात जेल को इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज ने चिट्ठी लिखी है। इसके आधार पर ही atiq ahmed को उत्तर प्रदेश लाया जा रहा है। इस चिट्ठी में न्यायाधीश ने अतीक को कोर्ट में पेशी के लिए साबरमती जेल को जरूरी कार्रवाई करने के लिए आदेशित किया हुआ है। कोर्ट ने यह भी कहा है कि इसमें कोई त्रुटि न हो। वहीं इस मामले पर उत्तर प्रदेश के डीजीपी देवेंद्र सिंह चौहान का भी बयान सामने आया है। डीजीपी ने atiq ahmed की गाड़ी पलटने को लेकर के जवाब देते हुए कहा कि हमारी गाड़ियां नहीं पलटती हैं, बल्कि केवल अपराधी पलटता है। साथ ही डीजीपी ने कहा कि mafia atiq ahmed को गुजरात से यूपी इसलिए लाया जा रहा है क्योंकि उसको एक पुराने मामले में कोर्ट के सामने पेश किया जाएगा। इसके अलावा डीजीपी ने यूपी पुलिस की सख्ती का बड़ा दावा करते हुए कहा कि यूपी पुलिस जब जिसको चाहे अरेस्ट कर सकती है, कानून के कटघरे में खड़ा कर सकती है। डीजीपी देवेंद्र सिंह चौहान ने कहा कि आरोपी को हमें कब और कैसे गिरफ्तार करना है, यह हमारे रणनीति का हिस्सा है। यूपी पुलिस की एनकाउंटर प्रणाली को लेकर डीजीपी ने कहा कि हमारी ट्रेनिंग है कि अगर हमारे ऊपर कोई गोली चलाएगा तो हम इसका जवाब गोली से ही देते हैं। atiq ahmed को यूपी लाए जाने पर समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव का भी बयान सामने आया है। उन्होंने यूपी सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने मंत्रियों को बता दिया होगा कि गाड़ी पलटी जाएगी, तभी उनके मंत्री ऐसे बयान दे रहे हैं। अखिलेश यादव ने atiq ahmed की गाड़ी पलटने के मुद्दे पर कहा कि इस प्रकार का कोई प्रयास हमेशा रिकॉर्ड में रहता है। गूगल मैप और लोकेशन के जरिए गाड़ी पलटने की घटना के बारे में डेटा हासिल किया जा सकता है। चार पांच साल बाद भी आप गूगल से अनुरोध कर इसे प्राप्त कर सकते हैं। वहीं इस मामले पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह का कहना है कि गाड़ी पलटने की जिम्मेदारी योगी आदित्यनाथ की नहीं है। उन्होंने कहा कि योगी आदित्यनाथ रोड इंस्पेक्टर नहीं है जो आश्वासन दे कि जिस पुलिस वाहन में गैंगस्टर से नेता बने अतीक को लाया जा रहा है उसका हश्र वो नहीं होगा जो साल दो हज़ार बीस में विकास दुबे का हुआ था। atiq ahmed को लाने के लिए पैंतालीस पुलिस वालों की टीम साबरमती जेल पहुंची है। टीम का नेतृत्व डी सी पी रैंक के अधिकारी कर रहे हैं। अतीक को जिस काफिले से यूपी लाया जा रहा है उसमें छह गाड़ियां हैं, जिनमें से दो वज्र वाहन भी शामिल हैं। अतीक को प्रयागराज जेल में लाने से पहले सुरक्षा की पूरी तैयारियां कर ली गई हैं। उसे हाई सिक्योरिटी बैरक के अंदर आइसोलेशन में रखा जाएगा। प्रयागराज जेल ऑफिस और जेल मुख्यालय पर वीडियो वॉल के जरिए चौबीस घंटे निगरानी की जाएगी। इसके अलावा तैनात कर्मी बॉडी वॉर्न कैमरे से लैस होंगे। इसी तरह की सुरक्षा व्यवस्था अशरफ के लिए भी की गई है, ताकि सुरक्षा में किसी भी प्रकार की कोताही न बरती जाए और न ही कोई लापरवाही नजर आए। Video desk, Amar Ujala dot com.
Download करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।